प्रइच मार्ट क्या आपकी शरीर पर भी स्ट्रेच मार्ट हैं क्या आप जानते हैं कि स्ट्रेच मार्ट क्यू पढ़ते हैं अगर पढ़ जाएं तो क्या करना चाहिए? इनका इलाज क्या है? अगर नहीं जानते तो ये जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए स्ट्रेच मार्क्स क्यों पढ़ते हैं? जब इस सवाल को हमने एक्सपर्ट से पूछा तो सबसे पहले जानिये उनका क्या कहना है? नमस्कार, मैं डॉक्टर संकीता स्वार्मा, शीनियर कंसल्टेंट अपस्टेटिक एंड गर्नेकोलोजी फिलेक्स हॉस्पिटल अर आज हम बात करेंगे इस्ट्रेच मार्क्स पे स्ट्रेच मार्क्स जब भी हमारा चानक से बहुत जादा वेट लॉस होता है या फिर हमारे किसी भी पॉब्लम के वज़ा से बोड़ी कि स्किन स्ट्रेच होती है तो हमारी बोड़ी पे कुछ मार्क्स आ जाते हैं जिसे हम स्ट्रेच मार्क्स कहते हैं यह हमें हमें प्रेग और साथ ही अगर हमने कोई भी हमें hormonal imbalance है तो उसमें भी stretch marks हो सकते हैं साथियों stretch marks पढ़ने के एक नहीं बलकी कई कारण हो सकते हैं और ये प्राबलम male और female दोनों में देखने को मिल सकती है खासकर ये समस्या महिलाओं में ज्यादा देखी जाती है स्ट्रेश मार्क्स पढ़ने का सबसे पहला कारण है आपका वेट तेजी से बढ़ना या घटना जब आपका वेट अचानक कम या ज्यादा हो जाता है तो इसकी वज़ा से आपकी जो स्किन है उसका तनाव बढ़ जाता है वजन बढ़ने पर तनाव बढ़ जाता है और वजन कम होने पर तनाव कम होने लगता है इसकी वज़ा से ही हम अचानक वजन बढ़ाते हैं तो तनाव के कारण स्ट्रेश मार्क्स बन सकते हैं महिलाओं में स्ट्रेश मार्क्स होने की वज़ा प्रेगनेंसी है गर्भावस्ता के दौरान महिलाओं के शरीर में हार्मोनल चेंजिस होते हैं जो स्टिच मार्क्स का कारण बन सकते हैं प्रेगनिंसी के दौरान त्वचा का अधिक तनाव होता है जिससे स्टिच मार्क्स पैदा हो सकते हैं साथ ही उम्र बढ़ने के साथ भी स्टेच मार्क्स हो सकते हैं। उम्र बढ़ने के साथ हमारी तवचा का ध्यान रखने की क्षमता कम होती है और तवचा की लचीलता भी कम हो जाती है जिससे स्टेच मार्क्स हो सकते हैं। और अगर आपकी डाइट में गड़बड़ी हुई तो भी आपकी स्किन पर स्ट्रेच मार्ग्स पढ़ सकते हैं। पोशक तत्यों की कमी होने के कारण भी स्ट्रेच मार्ग्स हो सकते हैं। विशेश रूप से विटमिन E, C, D और जिंक की कमी स्ट्रेच मार्ग्स का कारण बन सकती है। ऐसे में अगर आपकी स्किन पर स्ट्रेच मार्ग्स हो गए हैं तो इसका इलाज भी जरूरी है। अब हम आपको बताते हैं कि स्टेज मार्क्स को हटाने का इलाज क्या है। सबसे पहले तो आप एक्सपेट्स से सुनिए कि स्टेज मार्क्स को कैसे हटा सकते हैं। इनको प्रवेंट करने के लिए हमें अपनी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट रखने की ज़रुरत है जिसमें हमारा लिक्विड और फ्लूएड इंटेक बहुत अच्छा होना चाहिए उसके साथ में कुछ मॉश्राइजर क्रीम्स या कोकोनुट आइल अपनी स्किन प अगर बन गया है तो उनके ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास इनिशिली तो ची तरह की चीजे होती है एक है हमारे पास बोडी और लोशन्स या क्रीम्स अवलेबल है जिसमें रेटनॉल या फिर फुल हैलोरॉरॉनर के इसे अगर उससे भी ठीक नहीं होता है तो अगर उसस पी के साथ में और अगर उसमें भी सक्सेस्फुल नहीं हो रहा है तो फाइनली अगर टमी टकिन सर्जरीज करा सकते हैं जिससे ही स्ट्रेच मार्क्स आपके वह अता सकते हैं और एक नॉर्मल स्किन डवलाप हो सकती है स्ट्रेच मार्क्स का इलाज साथियों स्ट्रेच मार्क्स से बचने के लिए डाइट, लाइफस्टाइल को ठीक रखना और रेगुलरली एक्ससाइज करना चाहिए डाइट में प्रोटीन, विटमिन E, C, D और जिंक को शामिल करना स्टेज मार्ग से बचने में हेल्प कर सकता है और इसके अलावा पर्याप्त पानी पी कर भी आप स्किन को हेल्दी रखना बहुत इंपोर्टेंट है या स्किन को मॉस्चराइज करने में हेल्प करता है और स्टेज मार्ग को रोकता है नियमित रूप से व्यायाम करने से भी स्टेज मार्ग कम होने में हेल्प मिलती है साथियों, ज्यादातर लोगों में स्टेज मार्ग की समस्या बढ़ते वजन के कारण होती है ऐसे में इससे बचने के लिए आपको अपना वेट कंट्रोल में रखना चाहिए कुछ केमिकल प्रोसीजर और ट्रीटमेंट स्टेच मार्क्स को कम करने में हेल्प करते हैं आप stitch marks से भी छुटकारा पाने के लिए डॉक्टर की help लेकर इसे अपना सकते हैं अगर आपको अपनी skin पर stitch marks दिखाई दें तो आप ये भी तरीके अपना सकते हैं और अपनी skin को पहले जैसी दुरुस्त कर सकते हैं लेकिन उसके लिए सबसे जरूरी है कि आप अपनी diet और lifestyle का खास खयाल रखें साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो वीडियो को like share करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और हाँ, bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुँच सकें Thank you